सब्सक्राफ तोड़े वी डू वन क्राफ अवर क्राफ नेम इस पेपर कप अवर क्राफ नेम इस पेपर कप हमने ओनलाइन सेशन में यह कप बनाया ना बेटा ऐसा ही अभी हम यहां बनाएंगे ओके इसके लिए हमें क्या चाहिए ग्लू चाहिए पैंसिल चाहिए सीजर चाहिए और अगर आप स्केल का यूज़ करना चाहते हो तो स्केल भी ले सकते हो अभी हम क्या करेंगे पहले तो हम यह paper है ना उसे दो side से अच्छे से fold कर देंगे ऐसे दोनो side से equal fold करना है ओके फिर हम क्या करेंगे बेटा हम कोई भी एक चीज़ से यहाँ पर circle draw करेंगे मैं blue से circle draw करूंगी देखो बेटा मैंने ऐसे सरकल ड्रो कर दिया है अभी मैं इसे ओपन करके स्केल से यहां से बीच से कट करूंगी आप सीजर से भी कट कर सकते हो ओके पिर जो सरकल ड्रो किया था उसी साइट से हम ऐसे फोल्ड कर देंगे और हमें यह सरकल कट कर देना है देखो मैं सीजर से कट कर रही हूं आपको भी दोनों सरकल कट करने है देखो हम ने 2 सरकल कट कर दिये है अभी हमने जो दो स्ट्रिप लिये थे उसमें से एक स्ट्रिप को मैं यहां नीचे से ऐसे फोल्ड करूंगी और उसे फोल्ड करने के बाद सीजर से कट करूंगी ऐसे देखो बड़ा बड़ा कट कर देना है पूरा पेज कट कर देना है ऐसे जहां तक हमने फोल्ड किया है फोल वाला पाड़ ही कट करना है और कुछ करना नहीं है और अलग नहीं कर देना है हाँ देखो मैंने कट करके दिखा है न ऐसे ही फोल किया है वहाँ से फिर हम क्या करेंगे हमने जो सरकल काटा था उसके उपर मैं ग्लू लगाओंगी मैं यहाँ पे glue लगा रहे हूँ side पे ही लगाना है बीच में नहीं लगाना है देखो ऐसे मैंने glue लगा दिया अभी यह जो हमने cutting किया था वहाँ पे मैं cutting की side से यहाँ पे circle पे paste करने जा रहे हूँ देखो यहाँ ऐसे ही और फिर धीरे धीरे पूरा circle paste कर देना है ओके यहाँ पे धीरे धीरे करना है देखो आधा करके मैंने दिखाया वो थोड़ी देश सुखने देना है तो ही चिटकेगा बना नहीं चिटकेगा देखो मैंने थोड़ा रखा है यहाँ पे इसे मैं यहाँ ऐसे पेस्ट करूंगी और जो रहे जाता है बाकी का पोशन मैं उसे यहाँ पे ऐसे अच्छे से अरेंज करके वापिस पीछे की साइट से ऐसे पेस्ट कर दोंगी मैं करके दिखाती हूँ देखो ऐसे मैंने पूरा पेस्ट कर दिया है अभी आपको क्या करना है देखो यहां पीछे अच्छा नहीं दिख रहा है तो हमें क्या करना है हमें ने जो दूसरा सरकल कट किया था वो हम यहां पे ग्लू लगा के ऐसे पेश्ट कर देंगे ओके देखो ऐसे मैं यहां पे इसको पेस्ट कर रही हूं और फिर ऐसे नीचे से प्रेस कर दूँगी थोड़ा अच्छे से वो चिपक जाए इसके लिए अभी हमें क्या करना है ऐसे मैंने एक स्ट्रीप लिए है आप इससे थीक लेना चाहो तो ले सकते हो ओके फिर हमें क्या यहां पे ऐसे मैंने बीच में से पोल कर दिया अब मैं यहां पे ग्लू लगा दूँगी देखो ऐसे मैंने ग्लू लगा दिया अब मैं इसे अच्छे से यहां पे ऐसे स्टीक कर रही हूं दोनों साइड मैंने स्टीक कर दी है अच्छे से आप देख सकते हो ऐसे फिर हम क्य करेंगे यह अच्छ से स्टीक हो जाए उसके बाद हम इसे यहां से बीच में से ऐसे फूल करेंगे और यहां नीचे की साइड से भी हम ऐसे फूल करेंगे और दोनों साइड लू लगा के हम यहां पर ऐसे पेस्ट कर देंगे ओके मैं करके दिखाती हूँ दो मिनिट देखो मैंने पेस्ट कर दिया है अभी हमारा पेपर का रेडी हो गया है दोनों देखो You do at your home and send video by school WhatsApp number Thank you